हेलो फ्रेंड्स, video के माध्यम से समय समय पर मैं आप सभी के साथ अपना कोई ना कोई विचार इस सीरियल को लेके शेयर करती ही रहती हूँ और ऐसा ही एक विचार मेरे दिल में आया, दिमाग में आया तो सोचा आप सभी के साथ शेयर करूँ। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे जब से हम लोग ये सीरियल देख रहे हैं तो शुरू से ही सीरियल में पहले दिलीप को दिखाया गया और दिलीप ने काफ़ी अच्छे से एक विलेन का रोल, यानी कि एक बदमाश पति का रोल, जो कि पत्नी को काफ़ी हिट करता है, ऐसे पति का रोल बहुत ही अच्छा निभाया, क्रिमिनल का रोल अच्छा से निभाया, यानी कि एक दिलीप ने कई शेड थे और हर रोल को उसने काफ़ी अच्छा से निभाया। और मैं मान के चलती हूँ कि दिलीप ने जो जगह बनाई इस सीरियल के अंदर दर्शकों के दिल में, अपने फैंस के दिल में, वो जगह कोई और नहीं ले सकता है। लेकिन इस वक्त सीरियल में दो ऐसे कैरेक्टर हर दिन दिखाए जा रहे हैं, हर एपिसोड में लगभग लगभग उनको दिखाया जा रहा है। एक कैरेक्टर है वीरेंद्र सेतलवाड़ का और दूसरा कैरेक्टर है जुगल सेतलवाड़ का, और दोनों को चचेरा भाई के रूप में दिखाया जा रहा है। वीरेंद्र सेतलवाड़ का भी कैरेक्टर अगर देखा जाए तो काफी तगड़ा है एक विलेन के रूप में, और एक अच्छे व्यक्ति के रूप में जुगल सेतलवाड़ का कैरेक्टर भी काफी स्ट्रांग दिखाया जा रहा है। हम अगर हम कहें ये बात कि हमने अभी तक दिलीप को भूला नहीं है तो ये गलत नहीं होगा, लेकिन कहीं ना कहीं दिलीप की जगह पे ये जो दो कैरेक्टर आए हैं ना, कमाल के कैरेक्टर हैं, और इनके कैरेक्टर में अगर दोनों की तुलना की जाए, वीरेंद्र सेतलवाड़ की और जुगल सेतलवाड़ की, तो मैं तो कहूँगी कि जुगल सेतलवाड़ का कैरेक्टर कमाल का है और उनकी एक्टिंग, यानी कि अंशुल त्रिवेदी की एक्टिंग जो है ना, कमाल की है। और कई जगह पे मैंने देखा है कि वो वीरेंद्र सेतलवाड़ के ऊपर भारी पड़ रहे हैं, यानी कि एक्टिंग में वो भारी पड़ रहे हैं। और केवल वो वीरेंद्र सेतलवाड़ के कैरेक्टर पे, उनकी एक्टिंग पे भारी नहीं पड़ रहे हैं, बल्कि इस सीरियल के अंदर और भी बहुत सारे कलाकार हैं जिसके ऊपर इनका जो एक्टिंग है, अभिनय है, वो भारी पड़ रहा है। जब ये आते हैं ना स्क्रीन पे, यानी कि जुगल सेतलवाड़, यानी कि अंशुल त्रिवेदी, तो ऐसा लगता है ना कि बस वो ही दिखाई देते रहें। हालांकि कहानी के हिसाब से मेरा ये कहना सही नहीं है कि स्क्रीन पे वो आए तो बस वही दिखाई दे, लेकिन जहाँ तक अगर वीरेंद्र सेतलवाड़ के भी अभिनय की बात की जाए तो एक शांत विलेन के रूप में वो भी बहुत अच्छी एक्टिंग कर रहे हैं। लेकिन कल का जब एपिसोड मैंने देखा कि जुगल सेतलवाड़ को वीरेंद्र सेतलवाड़ ने ये जो काल कोठरी में बंद करवा दिया है और उनकी गुंडों से पिटाई करवाई है, ट्रेन से उन्हें अगवा करवाया है। आपने भी देखा होगा कल के एपिसोड में कि किस तरह से वो ट्रेन से जुगल सेतलवाड़ उतरता है और किस प्रकार वीरेंद्र सेतलवाड़ जो है वो चक्रव्यूह रचता है, चार गुंडों से उसे किडनैप करवाता है और वो गुंडे उसे एक काल कोठरी में लाके बंद कर देते हैं। और ये सब क्यों किया है वीरेंद्र सेतलवाड़ ने? ताकि जुगल सेतलवाड़ जो है वो मुंबई जाके पुष्पा का ढाल ना बने, पुष्पा के साथ अपनी सेना ना बनाए, पुष्पा की मदद ना करे और पुष्पा पटोले के बिजनेस को शुरू करने से पहले ही धाराशायी हो जाए। हालांकि यहाँ पे दिखाया गया है कल के एपिसोड में कि जुगल को समझ में आ चुका है कि ये जो खेल खेला गया है उसे काल कोठरी में बंद करने का, ये कहीं ना कहीं वीरेंद्र सेतलवाड़ की ही चाल है, लेकिन वो अपनी इस चाल को पता नहीं चलने देगा। मतलब वो ये नहीं पता चलने देगा कि वो समझ चुका है कि ये सारा कुछ वीरेंद्र का किया हुआ है। और इधर वीरेंद्र सेतलवाड़ को उसे शतरंज का खिलाड़ी तो दिखाया ही जाता है, शतरंज की गोटियों को लेके वो बहुत खुश हो रहा है कि उसने तो जुगल का खेल तमाम कर दिया, अब तो पुष्पा कुछ कर नहीं पाएगी। तो यहाँ पे दोनों का जो अभिनय मिलाओ तो ऐसा लगता है ना फ्रेंड्स कि जुगल जो है कमाल का अभिनय करते हैं। तो आज के एपिसोड में जुगल क्या करेंगे ये तो हम लोग देखेंगे ही, लेकिन जो भी कहिए जब से इस सीरियल में जुगल सेतलवाड़ का कैरेक्टर डाला गया है तब से इस सीरियल को ऑडियंस का प्यार और भी ज़्यादा मिलने लगा है। साथ ही इसकी टीआरपी भी जो है हाई पे हाई होती जा रही है। तो मैंने तो अपना विचार दिया है कि कहीं ना कहीं ये दोनों कैरेक्टर में ज़्यादा पावरफुल कैरेक्टर जुगल सेतलवाड़ का है, यानी अंशुल त्रिवेदी का। लेकिन मैं ये नहीं कह रही हूँ कि वीरेंद्र सेतलवाड़ का रोल जो कर रहे हैं वो ख़राब कर रहे हैं, वो भी अच्छा कर रहे हैं। लेकिन मैं ये जानना चाहूँगी इस video के माध्यम से कि आप लाइक और कमेंट करके बताएं कि क्या मैं सही बोल रही हूँ, क्या आपको भी जुगल सेतलवाड़ का कैरेक्टर ज़्यादा स्ट्रांग लगता है, उनकी एक्टिंग, उनका अभिनय बहुत उनका अभिनय बहुत पसंद आता है। तो फ्रेंड्स एक लाइक करके या फिर कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा। और आगे भी मैं अपने विचार आप सभी के साथ वीडियोज के माध्यम से शेयर करती रहूँगी। तो आज के लिए फ्रेंड्स बस इतना ही। Bye bye friends.